Hello students, welcome back to our channel NEET Foundation 9th and 10th. My name is Sachina and I've done my masters in physics. And इस चैनल पे मैं आपको फिजिक्स एंड Chemistry ये दोनों सब्जेक्ट्स जो वो कंप्लीट करा रही हूँ, ठीक है। एंड अभी जो वो हम सेकेंड टर्म का सिलेबस जो वो कंप्लीट कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो जितने भी न्यू स्टूडेंट्स आए हैं जो कि हमारी वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, आप एक काम कर सकते हैं एंड वो क्या है, आप वीडियो के नीचे देखेंगे तो इस तरीके से आपको Subscribe का ऑप्शन मिलेगा, आप हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हैं। एंड साइड में देखेंगे तो बेल आइकन दिखाई देगा, बेल आइकन पे क्लिक करके आप ऑल को सिलेक्ट कर सकते हैं। इससे हमारी सारी नोटिफिकेशन जो है वो आपको ऑन टाइम मिलती रहेगी एंड कोई भी वीडियो जो है वो आपकी मिस आउट नहीं होगी। एंड इसके अलावा हमारा Telegram Group है, नाम क्या है, NEET Foundation class 9th and 10th। इस ग्रुप को भी आप ज्वाइन कर सकते हो। इससे, इसमें आपको काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो मिलेगी, सारे डी पी पीज आपको मिलेंगे, hand written notes plus type notes, ये दोनों चीज़ें आपको मिलेगी। एंड साथ में आपको एम सी क्यू क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे फॉर योर एग्जाम प्रिपरेशन। तो मेक श्योर कीजिए कि आप हमारे ग्रुप को ज़रूर से ज्वाइन करें एंड चैनल को भी Subscribe करें। तो ये दोनों आप काम करिए। कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स, ठीक है, इसके बारे में हम पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं। एंड आज का हमारा topic क्या है, देखो अब देखो इसके ऑलरेडी काफ़ी सारे Lectures जो है वो ग्रुप पे आ चुके हैं, तो अगर वो अभी तक आपने नहीं देखे हैं तो मेक श्योर कीजिए वो सारे Lectures आप देखो, आप देखो ताकि चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आए, ठीक है। एंड आज हम क्या करने वाले हैं उसको देखते हैं एक बार, ठीक है। आज का हमारा छोटा सा एक topic है, देखो हाँ ये रहा हमारा आज का topic, will you be my friend, ठीक है। ये will you be my friend ये किसका है, मतलब ये कार्बन एटम के बारे में बोला गया है कि कार्बन एटम जो है वो काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली एलिमेंट मान सकते हैं, यानी कि हम क्या कह सकते हैं, कार्बन जो है वो काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली एलिमेंट है। रीज़न क्या है, बिकॉज कार्बन जो है वो दूसरे कार्बन एटम्स के साथ में बॉन्ड्स तो बनाता ही है, लेकिन साथ साथ में वो काफ़ी सारे अदर एलिमेंट्स के साथ में भी काफ़ी सारे बॉन्ड्स जो है वो बना सकता है। तो कार्बन जो है काफ़ी सारे डिफरेंट एटम्स के साथ में बॉन्ड बना सकता है, इसलिए हम ये कहते हैं कि वो कार्बन जो है काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली एलिमेंट है और ये काफ़ी सारे कंपाउंड्स क्रिएट कर सकता है, बना सकता है। तो यहाँ पे देखो अभी तक जितना हमने पढ़ा है वहाँ पे ये हमने पढ़ा है कि कार्बन जो है वो हाइड्रोजन के साथ में बॉन्ड्स बनाते हैं, ठीक है। एंड फिर वहाँ पे हमारे क्या बनते हैं, हाइड्रोकार्बन्स। हाइड्रोकार्बन्स के बारे में हमने सारा पढ़ा था कि propanes, alkanes, alkenes and alkynes, इन तीनों के बारे में, इन सब के बारे में हमने पढ़ा था। अब हम क्या देखेंगे, देखो कि कई बार क्या होता है कि कार्बन एटम जो है वो हमारा दूसरे एलिमेंट्स के साथ में भी, कार हाइड्रोजन के साथ में बॉन्ड तो बनेगा ही, लेकिन साथ साथ में दूसरे एलिमेंट्स के साथ में भी बॉन्ड बना लेता है। तो यही देखो, यही चीज़ यहाँ पे लिखी है, but carbons also But carbons also form form bonds with other elements such as halogens, oxygen, nitrogen and sulfur. ठीक है, तो यानी कि हाइड्रोजन जो, कार्बन जो है वो हाइड्रोजन्स के साथ में तो बॉन्ड बनाता ही है, लेकिन साथ साथ में वो हेलोजेंस, हेलोजेंस कौन से होते हैं, ग्रुप 17 में जो एलिमेंट्स होते हैं वो सारे हमारे हेलोजेंस होते हैं। ठीक है, पीरियोडिक टेबल देखोगे तो ग्रुप 17 में जितने भी एलिमेंट्स हैं वो हेलोजेंस होंगे। इसके अलावा ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और सल्फर के साथ में काफ़ी सारे ये बॉन्ड्स जो बनाते हैं। अब देखो कैसे बॉन्ड्स बनाते हैं इनके साथ में, जैसे कोई भी हाइड्रोकार्बन चेन आपने ले ली, उस चेन में से कोई भी एक या एक से ज़्यादा भी हो सकता है, तो मान लो कि कोई भी एक हाइड्रोजन जो है वो रिमूव हो गया, ठीक है, उस जो हाइड्रोजन रिमूव हुआ है उसके जगह पे कोई दूसरा एलिमेंट आ गया है, तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन निकलने की वजह से जो दूसरा हाइड्रो, जो दूसरा एटम आया है उसकी वजह से हुआ क्या है, पूरा स्ट्रक्चर जो है वो चेंज हो गया है हमारे कार्बन कंपाउंड का। ठीक है, कार्बन कंपाउंड का पूरा स्ट्रक्चर चेंज हो गया, तो एक नया ही कार्बन कंपाउंड जो है वो बन जाएगा, है ना। तो यहाँ से देखो इस तरीके से हमारा हाइड्रोजन रिप्लेस होकर के एक नया कार्बन कंपाउंड जो है वो बन सकता है। तो यही चीज़ लिखिए, देखो in a hydrocarbon chain one or more hydrogens can be replaced. ठीक है, यानी कि हाइड्रोकार्बन चेन में एक या एक से ज़्यादा हाइड्रोजन्स जो है वो रिप्लेस हो सकते हैं बाय दीज एलिमेंट्स जो ऊपर लिखे हुए हैं, such that the valency of carbons remain satisfied. और देखो कितने हाइड्रोजन्स रिमूव होने हैं वो डिपेंड करता है कि वैलेंसी जो है वो डिस्टर्बेंस, वो डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए, यानी कि जब वो बॉन्ड बनाएगा तो स्टेबिलिटी के लिए तो बॉन्ड बनाएगा, तो स्टेबिलिटी जो है वो डिस्टर्ब नहीं होगी उसमें, इसी तरीके से ही आपस में ज्वाइन करेंगे। ठीक है, अब देखो हाइड्रोजन को रिप्लेस करके जो दूसरा एलिमेंट आया है उस एलिमेंट को हम क्या बोलेंगे, उस एटम को हम क्या बोलेंगे, हेट्रो एटम। तो हेट्रो एटम क्या होता है इसको याद रखेंगे। ठीक है, हाइड्रोजन को रिप्लेस करके जो दूसरा एलिमेंट आया है, जो दूसरा एटम आया है उसको क्या बोलेंगे, hetero atom. These hetero atoms are present in some groups. ठीक है, ये जो टेबल है इसमें कुछ हेट्रो एटम्स के नाम दिए गए हैं। देखो क्लोरीन और ब्रोमीन हो सकते हैं। जब क्लोरीन और ब्रोमीन बनते हैं तो उनका कौन से बनते हैं, वो हेलो एल्केन्स बनाते हैं। वो अगर क्लोरीन आया है तो क्लोरो एल्केन और ब्रोमो आया, ब्रोमीन आया है तो ब्रोमो एल्केन्स। ठीक है, अब इसमें होता क्या है, ये जो हमारा कार्बन चेन है पूरा, ठीक है, उसमें कोई भी हाइड्रोजन रिप्लेस होकर के उसके जगह पे क्लोरीन या फिर ब्रोमाइन आ जाएगा, ब्रोमीन आ जाएगा। ठीक है, अब उसके अलावा ऑक्सीजन भी आ सकता है। ऑक्सीजन आने से देखो इतने सारे कंपाउंड्स हमारे बन सकते हैं। तो ऑक्सीजन जो है वो किस तरीके से अटैच हुआ है, कौन सा बॉन्ड बना करके अटैच हुआ है, कैसा बॉन्ड बना है, इस पर डिपेंड करेगा कि कौन सा कंपाउंड बनेगा। तो यहीं से देखो ऑक्सीजन अटैच होने से ही क्या बनता है, अल्कोहल बनता है।
ऐसे ही एल्डिहाइड बनता है, कीटोन बनता है एंड कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है। तो ये चार चीज़ें आपको याद रखनी है, alcohol, aldehyde, ketone and last क्या है, कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है। इनका फंक्शनल ग्रुप याद रखोगे, इनका फॉर्मूला याद रखोगे। अल्कोहल को रिमेंबर करने का तरीका क्या है, लास्ट में क्या होगा, ओ एच, ठीक है, यानी कि बीच में क्या आ जाएगा, ऑक्सीजन आ जाएगा। ऐसे ही एल्डिहाइड में एक डबल बॉन्ड आ जाता है ऑक्सीजन के साथ में, ठीक है, अम, ऑक्सीजन और कार्बन के बीच में। ऐसे ही कीटोन में इस तरीके से स्ट्रक्चर होगा, यहाँ पे ये डैश दिया गया है यानी कि आगे चेन अटैच हो गई, बीच में एक डबल बॉन्ड के साथ में ऑक्सीजन आ जाएगा। यहाँ पे क्या है, आगे की तरफ चेन कंप्लीट हो गई, यहाँ पे एक हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन होगा, ठीक है। एंड कार्बोक्सिलिक एसिड में क्या होता है, एक डबल बॉन्ड आएगा ऑक्सीजन का और एक ओ एच होगा, ठीक है। इतना समझ में आया। अब यहाँ पे देखो फंक्शनल ग्रुप क्या होता है इसके बारे में और समझा देती हूँ मैं आपको। अब देखो ये जो हेट्रो एटम्स होते हैं हमारे, ये जो हेट्रो एटम्स हैं and the group containing these confer specific properties to the compound regardless of the length and nature of the carbon chain, hence are called functional groups. अब यहाँ पे देखो हमारा जो हाइड्रोकार्बन चेन बना है उसके साथ में कौन सा एटम अटैच हुआ है, कौन सा हमारा हेट्रो एटम है। अब कौन सा हमारा हेट्रो एटम है और वो कौन से ग्रुप पे, ग्रुप से बिलोंग करता है, उससे हमारा उससे हमारी, हमारे कार्बन कंपाउंड में काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज़ जो है वो ऐड हो जाती हैं। यानी कि जो हेट्रो एटम जो है वो हमारा अटैच हुआ है वो हमारे पूरे कार्बन चेन में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, बिकॉज उसी हेट्रो एटम की वजह से ही काफ़ी सारी न्यू प्रॉपर्टीज़ जो है वो देखने को मिलेगी। अब देखो जो नया अटैच हुआ हेट्रो एटम वो इंपॉर्टेंस प्ले कर रहा है, इसीलिए उनको क्या बोल रहे हैं, फंक्शनल ग्रुप्स उनको बोला गया है। नाम से पता चल रहा होगा फंक्शनल ग्रुप, यानी कि हमारा जो कार्बन कंपाउंड है किस तरीके से हम फंक्शन कर रहा होगा वो डिपेंड करता है इन हेट्रो एटम्स पे, ठीक है। इतना अच्छे समझ में आया। तो ये सारे हमारे क्या है, सारे हमारे फंक्शनल ग्रुप्स हैं जो हमारे टेबल में यहाँ पे गिवन है। इतना समझ में आया। अब देखो लास्ट में क्या लिखा है, फ्री वैलेंसी और valencies of the group are shown by the single line, ठीक है। ये चीज़ें हैं यहाँ पे फ्री वैलेंसी और वैलेंसीज जो है वो सिंगल लाइन से गिवन है। The functional group is attach to the carbon chain through the valency by replacing the one hydrogen atom और एटम्स। जो हमारे यहाँ पे जो हमारे बॉन्ड्स बनते हैं, जो हेट्रो एटम ज्वाइन हुए हैं, वो कार्बन एक या एक से ज़्यादा हाइड्रोजन एटम को रिप्लेस करके हमारे बॉन्ड्स बने हैं इसके साथ में।
Functional group in hetero atoms के साथ में, ठीक है। इतना समझ में आया आपको? तो आज हम इतना ही करेंगे। नेक्स्ट क्लास में देखो, नेक्स्ट क्लास में हम करने वाले हैं होमोलोगस सीरीज। आपका जो सेकेंड टर्म का एग्जाम है, जो एग्जाम होगा उसमें होमोलोगस सीरीज तक ही आएगा एंड उसके बाद जो नोमेनक्लेचर वाला पार्ट है वो आपके एग्जाम में नहीं आया। तो मेक श्योर कीजिए कि आप होमोलोगस सीरीज तक ही इसे पढ़ें फॉर योर CBSE exam, ठीक है। यहाँ तक ही आपका एग्जाम में आने वाला है, ठीक है। तो आज हम इतना ही करते हैं, जो बाकी का है वो हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। Okay okay students, bye and take care.